बीजेपी की तीन राज्यों में प्रचंड जीत के बाद छत्तीसगढ़ में मुख्यमंत्री तय हो गया है और अब बारी मध्य प्रदेश और राजस्थान की है। संभावना जताई जा रही है कि सोमवार को यानी आज मध्य प्रदेश में और मंगलवार को राजस्थान में नए मुख्यमंत्री की घोषणा हो जाएगी। मध्य प्रदेश के नए मुख्यमंत्री को लेकर एक सप्ताह से जारी संशय आज सोमवार को विधायक दल की बैठक में समाप्त होने की उम्मीद है। माना जा रहा है कि मध्य प्रदेश में पार्टी ओबीसी वर्ग से किसी को मुख्यमंत्री बनाती है तो शिवराज सिंह चौहान, प्रहलाद सिंह पटेल और भूपेंद्र सिंह में से किसी के नाम पर सहमति बन सकती है। इसी तरह से सामान्य वर्ग से नरेंद्र सिंह तोमर, राकेश सिंह और विष्णुदत्त शर्मा में से किसी के नाम पर मुहर लग सकती है। वहीं अन्य में बात करें तो केंद्रीय मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया और राज्यसभा सदस्य सुमेर सिंह सोलंकी के नाम पर भी चर्चा है। तो शाम को चार बजे प्रदेश भाजपा कार्यालय में होने वाली बैठक में विधायक दल के नेता का चुनाव हो सकता है। इस बैठक में हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर, ओबीसी मोर्चा प्रमुख डॉक्टर के लक्ष्मण और राष्ट्रीय सचिव आशा लाकड़ा भी केंद्रीय पर्यवेक्षक के तौर पर उपस्थित रहेंगे। भाजपा से निर्वाचित सभी एक विधायकों को बैठक में उपस्थित रहने के लिए कहा गया है। इनमें अधिकतर विधायक भोपाल पहुँच चुके हैं। वहीं इन अटकलों और चर्चाओं के बीच शिवराज सिंह चौहान लगातार अपनी ताकत दिखा रहे हैं। आपको बता दें कि मध्य प्रदेश में बहुमत का आंकड़ा 116 है, लेकिन बीजेपी ने एक सीटों पर जीत हासिल करके दो तिहाई बहुमत हासिल किया और अब सीएम चेहरे के लिए पर्यवेक्षकों के साथ विधायकों की बैठक का इंतजार है। तो देश के दिल मध्य प्रदेश में इस बार कमल तो खिल गया, लेकिन बतौर सीएम किस्मत किसकी खिलेगी ये अब तक साफ नहीं हो पाया। लेकिन चंद घंटों के भीतर ये भी साफ हो जाएगा कि मध्य प्रदेश में एक बार फिर से मामा राज आएगा या फिर सीएम पद का ताज किसी और के हिस्से में जाएगा। तो छत्तीसगढ़ में कल विष्णु साय के नाम पर मुहर लगने के बाद अब मध्य प्रदेश की बारी है और आज वहाँ विधायक दल की बैठक है। तो ये माना जा रहा है कि आज जो सीएम फेस है वो कहीं ना कहीं क्लियर हो सकता है MP में।